नमस्कार बच्चों, क्लास सिक्स टू एट के स्टूडेंट्स के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है जो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। जैसे कि आप सभी को पता है, क्लास नाइन से ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स है वो स्कूल जा पा रहे हैं, रेगुलर उनकी क्लासेज हो रही है, सब कुछ नॉर्मल लग रहा है, अच्छा लग रहा है उन स्टूडेंट्स को वापस ऑफलाइन क्लासेज में आकर के। अभी स्ट्रेंथ की अगर बात करें तो एटी टू नाइन्टी परसेंट जो स्टूडेंट्स हैं कुछ स्कूलों में स्कूल में पहुंच रहे हैं और कुछ जैसे आरपीवी स्कूल हो गए या एसओएससी की बात करें तो वहाँ पे ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट के आसपास स्टूडेंट्स हैं वो क्लासेस को अटेंड कर पा रहे हैं। It means सब कुछ वही उसी तरीके से ट्रैक पे लौटता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। लेकिन क्लास सिक्स टू एट के स्टूडेंट्स का क्या, मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी के बाद वो स्कूल नहीं पहुंचे, ऑलमोस्ट एटीन नाइनटीन के आसपास मंथ्स हो चुके हैं वो घर पे बैठे हैं। काफ़ी सारे बच्चे जो ट्रैक से नीचे उतर चुके हैं, अपनी स्टडी को ठीक तरीके से कंटिन्यू नहीं कर पा रहे हैं, तो ये उनके लिए एक बड़ा सेटबैक है। और अब क्योंकि सिचुएशन नॉर्मल हो चुकी है तो वो वेट करें, उनके पेरेंट्स भी वेट करें कि कब क्लास सिक्स टू एट के लिए स्कूल रीओपन कर दिए जाएँ। ओके, जहाँ तक कुछ स्टूडेंट्स की बात है या कुछ पेरेंट्स की बात है तो जीरो का अगर वेट किया जाए कि कोविड के केस ऑलमोस्ट जीरो हो जाए तब हम अपने स्टूडेंट्स को स्कूल में भेजेंगे, तो ये नेक्स्ट फोर फाइव ईयर्स तक शायद प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं होगा। कोविड है वो रहेगा लेकिन उतना हार्मफुल नहीं रहेगा, उतना इफेक्टिव नहीं रहेगा जैसा कि अब हम देख पा रहे हैं। तो स्कूल रीओपन कर दिए जाएं, इस फेवर में मोस्टली पेरेंट्स, इस फेवर में स्टूडेंट्स। तो लेकिन कब होंगे क्लास सिक्स टू एट्थ के स्टूडेंट्स के लिए स्कूल रीओपन? तो इसके लिए डिसीजन कौन लेगा? इसके लिए डिसीजन लोगा जो लेंगे वो लेंगे Delhi disaster management authority DDMA, उनको डिसीजन लेना है। तो उन्होंने अगस्त में ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ अगस्त को इनकी जो एक मीटिंग हुई थी, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, तो उसमें उन्होंने क्लियरली कहा था कि दिल्ली गवर्नमेंट को परमिशन दे दी गई कि वो फेज्ड वे में अपने स्कूल को रीओपन कर सकते हैं, यानी कि फेज्ड वे में पहले 50% स्टूडेंट्स, उसके बाद 100% स्टूडेंट्स और नाइन से ट्वेल्थ के लिए स्कूल रीओपन हो चुके थे। उसके बाद एक्सपेक्टेड था और न्यूज़ भी आई थी कि एट्थ ऑफ सितंबर से एट्थ ऑफ सितंबर से स्कूल रीओपन हो जाएंगे क्लास सिक्स टू एट के लिए, लेकिन उसके बाद डेट्स को आगे बढ़ा दिया गया और उसके बाद अभी तक कोई डिसीजन नहीं आया। तो कब तक होंगे? तो इसमें अभी भी DDMA है, उसके पाले में गेंद है, उसको डिसाइड करना है। तो उनकी जो लास्ट प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, प्रेस नोट तो जो दिया गया था, उसमें उनकी तरफ से कहा गया था कि थर्टी तक हम स्कूल रीओपन नहीं करने वाले क्लास सिक्स टू एट को लेकर के। थर्टी ऑफ सितंबर को, तीस सितंबर को DDMA की मीटिंग होने वाली है, जिसमें क्लास सिक्स टू एट की स्कूल रीओपनिंग को लेकर के डिस्कशन किया जाएगा कि आप सेफ रहेगा, कैसे जाएंगे स्टूडेंट्स। तो इसमें बहुत ज़्यादा चांसेस है कि फाइनल डिसीजन ले लिया जाएगा कि आप फर्स्ट ऑफ अक्टूबर से स्कूल जाने वाले हो या फिर आप नेक्स्ट वीक से यानी कि फोर्थ ऑफ अक्टूबर से स्कूल जाने वाले हो या फिर आप टेंथ ऑफ अक्टूबर से स्कूल जाने वाले हो। ऑलमोस्ट लगभग श्योर है कि आपके लिए स्कूल रीओपन होने वाले हैं क्योंकि सिचुएशन नॉर्मल हो चुकी है। लेकिन कब से वो अभी डिसाइड किया जाएगा थर्टीथ ऑफ सितंबर को, यानी कि तीस सितंबर तक आप वेट कीजिए, उस दिन जो भी डिसीजन आएगा वो आपके साथ शेयर कर दिया जाएगा।
और चांसेस ये कि आपकी स्कूल रीओपन हो जाएंगे। शुरुआत में ऐसा हो सकता है कि आपको भी 50% कैपेसिटी के साथ या फिर 1/3 कैपेसिटी के साथ बुलाया जाएगा। उसके बाद जैसे लगेगा कि सब कुछ ओके चल रहा है तो नॉर्मल हो जाएगा, उसके बाद आपके लिए स्कूल रीओपन कर दिए जाएंगे। उसके बाद आपकी तरफ से जैसे ही मैं ये अपडेट दूंगा तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के क्वेश्चंस आएंगे, सर वर्कशीट का क्या होगा? तो आपकी जो वर्कशीट है वो कंटिन्यू रहेगी, क्योंकि अभी जो आपके स्कूल रीओपन होंगे वो 9 से 12th की तरह ही होंगे, सेम प्रोसीजर रहेगी। अभी आपके लिए कंपल्सन नहीं रहेगा, मैंडेटरी नहीं रहेगा। जिनके पेरेंट्स consentletter देंगे वही उस स्कूल में जा पाएंगे। ओके, कंसेंट देंगे तो consentletter मैंने ऑलरेडी पहले शेयर कर दिया था, तो आप अपने consentletter को अगर विलिंग हो तो उसको रेडी रखिए। और दूसरा, वर्कशीट आपकी कंटिन्यू रहेगी। और तीसरा, अभी आपके लिए फुल फ्लेज स्कूल नहीं रहेगा, आपके लिए 3 आवर्स का टाइमिंग रहेगा मैक्सिमम, शायद 3 आवर्स के लिए आपको स्कूल जाना होगा, उसी में आपके कुछ पीरियड, जो पीरियड्स है वो अरेंज किए जाएंगे और 50% कैपेसिटी के पास, के साथ स्कूल खुलने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। ओके, इसके अलावा अगर आपका कोई डाउट है स्कूल रीओपनिंग के रिगार्डिंग, जो भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट कीजिएगा। कमेंट या आप यहाँ पर कर सकते हो यूट्यूब पे। अगर यहाँ पर आपको लगता है कि आपके कमेंट्स है वो स्पैम में जा रहे हैं या फिर उनका रिप्लाई नहीं मिल पा रहा है, तो आप टेलीग्राम के ऊपर वहाँ पर कमेंट सेक्शन है, वहाँ जाकर के भी आप कमेंट कर सकते हो। तो इस अपडेट में बस इतना ही। थर्टीथ का वेट कीजिए, उस दिन मैं आपके लिए बड़ी अच्छी न्यूज़ लेकर के आने वाला। Thank you, bye bye, have a nice day and all the best.